भारत और आयरलेंड के बीच पहला T20 मैच खेला जाना है बता दें कि दो T20 मैचों के इस सिरेज से पहले इवा भारतिय लेक स्पिनर युजवेंदर चहल ने एक ऐसी बात कही है जिसे सुनकर आप खोस हो सकते हैं आपको बता दें कि सिमित ओवर के क्रिकेट में भारतिय टीम का अहम हिस्सा बन चुके चहल ने मंगलवार को कहा कि अब वो दो तरह से गुगली कर सकते हैं जो उनके लंबे समय तक फायदा पहुँचाएगी चहल ने कहा कि वो ये गुगली सिर के नजदीक से कर सकते हैं जबकि दुसरी गुगली सिर से दूर रख सकते हैं मुझे इससे काफी मदद मिलेगी उन्होंने कहा कि बल्लेवार सिर की स्थिती पर ध्यान रखता है ऐसे में मेरे लिए कारगर साबित हो सकता है चहल ने कहा कि एक बाए हाथ के स्पीनर से जदा दाए हाथ के स्पीनर के पास दो ही वीविदता होती है जबकि एक दाए हाथ के स्पीनर के पास चार वीविदता होती है ऐसे में बल्लेवाज हमेशा सोचता रहता है कि अगली गेंद कौन सी होगी पिछले कुछ समय से सिमित ओवर क्रिकेट में कलाई के गेंदवाज काफी सफलता हासिल कर रहे हैं लेकिन ऐसा भी नहीं है कि बिना कलाई के स्पीनर के आप यहां नहीं जित सकते हैं मुझे लगता है कि आयर लाइंड और इंग लाइंड की परिस्तिती स्पीनरों को मदद करेगी यह चहल का पहला ब्रिटेन का दोरा है और वह यहां खेलने को लेकर काफी उत्सायत हैं लेकिन अब देखना आया है कि युजवेंद्र चहल अपनी गुगली का कमाल कितना दिखाते हैं नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स टेस्ट के रिपोर्ट अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या पर स्क्रिप्ट राइडर तो हमें संपस करें